Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 1st semester में है, Sociology का हम पेपर लेके आए हैं, जिसमें हम देखेंगे बेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं सारे पूरा पेपर आपको करा रहा हूं ताकि पूरे पेपर की तैयारी करा रहा हूं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके लिए। देखो, समाजशास्त्र में मानविकी उपागम या फिर अभिमुखन का वर्णन करो, इस प्रकार से पूछेगा, या इसका क्या तात्पर्य होता है या फिर इसकी परिभाषा बताओ, इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछता है। आप जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आप कैसे बना के लिखोगे, मैं आपको सिंपल बता रहा हूं। इस वीडियो को लास्ट तक देखना और बस आपको सुनना है, इस वीडियो को समझ, समझना है, मैं आपको समझा रहा हूँ टोटल तरीके से समझ जाओगे, या फिर आप इसको फिर उसके बाद में अपने बुक के नोट्स भी बना सकते हो। यदि आप हमारे इस नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स का लिंक टेलीग्राम पर दे रखा है और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर डाउनलोड कर पाएंगे। सारे नोट्स ऊपर नीचे करके देख लेना टेलीग्राम पर और ज्वाइन हो जाना टेलीग्राम पे, बस आपको वहां सारे नोट्स मिल जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ ध्यान से देख लो, सभी लोग ध्यान से देखेंगे। और आपने अभी तक हमारा एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है BA by paper, BA by Paper Hacker, उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। और Paper Hacker पर जो वीडियो देख रहे हैं इसको भी आप BA By Paper Hacker पर भी देख पाएंगे। तो देखो यहाँ ध्यान से देखना, मैं आपको जो बता रहा हूँ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो कह रहा है समाजशास्त्र के मानविकी उपागम से क्या तात्पर्य है। अब इसका मतलब क्या होता है, ध्यान से देखो। देखो देखो यहां बोला गया है समाजशास्त्री अध्ययन में, देखो समाजशास्त्री अध्ययन में मानविकी उगा जो उपागम है, उपागम को अभिमुखन भी बोलते हैं। इस बात देखो कह रहा है इस बात पर बल दिया जाता है, जो उपागम है मानविकी उपागम, उस बात पर बल दिया जाता है समाजशास्त्र के अंदर कि जो समाजशास्त्र को कह सकते हैं विशुद्ध सिद्धांतों के निर्माण पर ध्यान देने के बजाय सामाजिक समस्याओं के प्रति जागरूक होना चाहिए। हमसे ये बोला गया है कि जो समाजशास्त्र होते हैं इनके विशुद्ध सिद्धांतों के निर्माण पर ध्यान देने के बजाय आप समाजशास्त्र के जो विशुद्ध सिद्धांत हैं उस पर ध्यान मत दो, उसके निर्माण के ध्यान देने के बजाय आप किस पे ध्यान दो कि सामाजिक जो समस्याएं हैं उनके प्रति जागरूक होना है। मतलब आप सामाजिक समस्याओं के प्रति जागरूक हो जाओ, लेकिन आप विशुद्ध सिद्धांतों के निर्माण पर ध्यान मत दो, ये बोला गया है समाजशास्त्र अब मानविकी के अंदर। अब ध्यान रखो, उसके बाद बोला गया है इसीलिए, इसीलिए मानविकी अभिमुखन उन वर्णों या फिर उन व्यक्तियों के अध्ययन पर बल देता है जो कह सकते हैं समाजशास्त्रीय मानविकी उपागम होता है या अभिगमन, अभिमुखन होता है, वो उन वर्गों या फिर उन वर्गों के व्यक्तियों के अध्ययन पर बल देता है जो अभी तक उपेक्षित क्या है, उपेक्षित रहे हैं। मतलब अभी तक जो उपेक्षित रहे हैं ऐसे लोगों पर जो समाजशास्त्र है वो मानविकी उपागम पर बल देता है, ध्यान देता है, फिर अध्ययन करता है। ठीक है, अब यहाँ उसके बाद में क्या बोला गया है, ध्यान से देखेंगे। यहाँ बोला गया है समाजशास्त्र के मानविकी अभिमुखन के अभिमुखन की प्रमुख विशेषताएं निम्न प्रकार है। अब यहाँ बोला गया है जो मानवीय उपागम है या फिर अभिमुखन है, उनकी विशेषताएं क्या है, वो देखो यहाँ विशेषता प्रकट की है। देखो चार विशेषताएं, चारों विशेषताओं को याद कर लेना, बस इतना सा क्वेश्चन है, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना। अब यहाँ कह रहा है देखो मानविकी अभिमुखन उपेक्षित, शोषित तथा कमजोर वर्ग के लोगों का या लोगों के अध्ययन पर बल देता है। जो मानविकी उपागम है वो शोषित लोग हैं, कमजोर वर्ग के लोग हैं, उन पर ध्यान देता है। दूसरा टॉपिक उसमें दे रखा है कि सामाजिक यथार्थों को समझने के लिए मानविकी उपागम या फिर अभिमुखन में व्यक्तिनिष्ठ अध्ययन को महत्वपूर्ण जाना गया है। ये बोला गया है कि जो सामाजिक यथार्थता को समझने के लिए मानवीय जो मानविकी जो उपागम है उनमें व्यक्तिनिष्ठ अध्ययन को महत्वपूर्णता या महत्वपूर्ण माना गया है। उसके बाद में यहाँ बोला गया है कि मानविकी अभिमुखन या फिर उपागम भी कह सकते हैं, अभिमुखन को देखो यहाँ बोला गया है उपागम में अध्ययन के लिए आत्मकथा, डायरी, सहभागी अवलोकन और निजी आदि प्रतिनिधियों का प्रयोग उचित माना गया है। उसके बाद में चौथा पॉइंट डालेंगे और बोला गया है मानविकी अभिमुखन की मान्यता है कि सामाजिक घटनाओं का अध्ययन अर्थ और प्रधानता तथा बोध के आधार पर होना चाहिए। ये यहां तक आपको लिखना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना। आप इसको नोट्स की तरह बना सकते हैं अपने, और मैं डेली बाय डेली वीडियो आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, बहुत सारी वीडियो प्रोवाइड करा सकता हूँ। आप ज्यादा से ज्यादा वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video. Bye bye दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना।